पटना के हथुआ मार्केट में सुबह सुबह भीषण आग लग गई। हथुआ मार्केट के कुछ दुकानों में आग लगने से अफरा तफरी मच गई। कुछ लोगों का कहना है कि पहले बाजार में वज्रपात हुआ। इस वज्रपात की चपेट में आने से पहले एक बाइक में आग लगी, उसके बाद ये आग दुकानों में फैल गई। कपड़े के दुकान में आग की लपटें उठने लगी और धीरे धीरे कर कई दुकानों को आग ने अपनी चपेट में ले लिया। एक कारोबारी ने बताया कि सुबह पांच बजे उन्हें आग लगने की जानकारी मिली।
आना है, ठनका सही हुआ है और सबसे पहले मोटरसाइकिल में आग लगी है, उसके बाद जो है अंदर जाकर के जो है आग पूरा दुकान में फैल गई है।
क्योंकि सबसे पहले मोटरसाइकिल में आग लगी।
मोटरसाइकिल में पेट्रोल होगा, उसके बाद मोटरसाइकिल जल गई,
हाँ हाँ, पूरा मोटरसाइकिल ध्वस्त हो गया है,
यानी बिजली गिरने के बाद से ये हुआ है, ठनका गिरने से।
ठनका गिरने से हुआ है। हम्म, असली यही बात है और कोई बात नहीं है।
वहीं कारोबारी अभी भी पशोपेश में हैं। कुछ लोगों को लगता है कि ये आग ठनके की वजह से लगी है, तो वहीं कुछ लोगों का अनुमान है कि शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी है।
हमको फ़ोन आया पाँच बजे,
कितने बजे आपको खबर मिली कि आग लगी है? पाँच बजे। पाँच बजे आपको आपका दुकान में नुकसान कुछ हुआ है?
पाँच बजे खबर। मेरे दुकान में बॉर्डर है, उसके बगल वाले दुकान में लगा है, इसलिए हम लोग को डर लगा हुआ है कि आग फैल नहीं जाए इधर।
आसपास के जो दुकानें जिसमें आग लगी है, किस चीज़ की दुकानें थी?
बगल में कपड़े की थी, पीछे लहंगे की, जो मेन जहाँ से शुरू हुआ वो रेडीमेड की बहुत नामी चंदा मामा नाम की पटना की दुकान थी, उसमें आग फैली। और बहुत सी बात हो रही है कि किस तरह से आग लगी। हम लोग बहुत डरे हुए हैं अभी, क्योंकि अभी आग कंट्रोल नहीं हुई है।
किसी को नुकसान पब्लिक को भी हुआ?
नहीं, कोई पब्लिक को कोई नहीं, मार्केट बंद रहता है, अंदर वही गार्ड लोग थे। तीन बजे धमाका हुआ बहुत तेज़, अगल बगल के घर वाले लोग भी चौंक गए कि काहे धमाका हुआ। उसके बाद लोग आए, देखे तो धीरे धीरे धुआं उठने लगा, तो लोग जमा होने लगे। चार साढ़े चार बजे पहला लोग आया जब धुआं पूरी तरह से उठने लगा।
क्या लग रहा है ट्रांसफार्मर फटने के आवाज़ में
ट्रांसफार्मर तो यहाँ पर है नहीं। बहुत लोग बोल रहा है ठनका गिरा मोटरसाइकिल पे, बहुत लोग बोल रहा है शॉर्ट सर्किट, अभी तक कुछ क्लियर नहीं हुआ है।
ठनका की भी संभावना हो सकती?
हाँ हाँ।
वहीं जिला प्रशासन को सुबह चार बजे ही आगजनी की सूचना मिल गई, जिसके बाद दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंचकर दमकल के स्टाफ ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया। हालांकि इस बीच दुकान में रखे कपड़े जलकर राख हो गए। वहीं मानसून की पहली बारिश में ही हथुआ बाजार में जल जमाव का संकट पैदा हो गया। एक तरफ बाजार में आग लगी है तो दूसरी तरफ यहां जल जमाव की स्थिति बनी हुई है। वहीं अभी आग लगने से हुए नुकसान का अंदाजा नहीं लग पाया है। ये तो खुशकिस्मती रही कि आग पर समय रहते काबू पा लिया गया, नहीं तो पटना का ये पॉश मार्केट जलकर राख में बदल सकता था। पंजाब केसरी टीवी के लिए पटना से संजीव कुमार की रिपोर्ट।